जय श्री श्याम, राधे राधे radharukmankirasoi में आप सबका बहुत बहुत स्वागत है। फ्रेंड्स, आज हम बनाएंगे उड़द दाल के पकोड़े जो बहुत ज़्यादा क्रिस्पी बनने वाले हैं। आपको इनकी खनक से ही पता चल रहा होगा और अंदर से बनेंगे ये बहुत ही ज़्यादा सॉफ्ट। और इसी तरह की वीडियोस को देखने के लिए आप सब्सक्राइब कर लीजिए radharukmankirasoi को और बेल को प्रेस करना बिल्कुल ना भूलें तुरंत नोटिफिकेशन पाने के लिए। तो देखिए, यहाँ पर मैंने कुछ मसाले ले लिए हैं, सौंफ, साबुत धनिया, अदरक और साबुत लाल मिर्च। अपने हिसाब से ले लीजिएगा। मैंने एक चम्मच सौंफ लिए, एक चम्मच से थोड़ा सा ज़्यादा साबुत धनिया, अदरक थोड़ा सा ज़्यादा लिया है क्योंकि उड़द दाल है, और दो तीन सूखी लाल मिर्च ले लिए तोड़कर। इन सभी को हम मिक्सर जार में डाल देते हैं। आप चाहें तो इसी समय इसमें वन फोर चम्मच हींग और टेस्ट के अकॉर्डिंग नमक साथ में ही डाल दीजिए और साथ में ही इनको डालकर आप दरदरा सा पाउडर बना के इनका तैयार कर लीजिए। बिना पानी के बनाना है, इस तरह से दरदरा पाउडर बना लीजिए आप। आप चाहें तो इसी समय इसमें लहसुन भी डाल सकते हैं। अगर लहसुन डालना चाहते हैं तो सात से आठ कलियां लहसुन की डाल दीजिए। तो देखिए, मैंने बिना पानी के ही बिल्कुल इसको दरदरा सा इसका पाउडर बनाकर तैयार कर लिया है। बस इसी तरह से आपको इसको पीस कर तैयार कर लेना है। अब इसको तो हम अलग बाउल में निकाल लेते हैं। फिर देखिए, मैंने वही मिक्सर जार ले लिया है, उसके अंदर डाल देती हूँ मैं उड़द की दाल। इसको मैंने भिगो दिया था चार पाँच घंटे के लिए। पानी मैंने इसका निकाल दिया है, ये अच्छे से भीग चुकी है। धुली हुई उड़द की दाल लेनी है आपको। अब इसको भी हम मिक्सर जार के अंदर डाल देंगे और डालने के बाद में इसका पेस्ट बना के तैयार कर लेते हैं। बहुत ज़्यादा फाइन पेस्ट मैं नहीं बनाऊंगी, हल्की फुल्की इसमें क्रंचीनेस रहनी चाहिए दाल में, उस तरह से बनाकर मैं इसका तैयार करूंगी। बहुत ज़्यादा मोटा भी नहीं रखूंगी, बस थोड़े बहुत दाल के टुकड़े इसमें खाते समय आने चाहिए तो वो बहुत टेस्टी लगते हैं। इस तरह से थोड़ा-थोड़ा करके मैंने दो बार में पीस लिए हैं। अगर आपको पानी की आवश्यकता लगे आप थोड़ा सा पानी भी इसमें डाल सकते हैं, एक दो चम्मच। और फिर देखिए, मैंने इसको अलग बाउल में निकाल लिया है। अब जो हमने पाउडर बना के तैयार किया था मसालों का, वो सारा इसके ऊपर डाल देते हैं। अब इस पर डाल देंगे हम खूब सारा धनिया की पत्ती। धनिया पत्ती इसमें बहुत टेस्टी लगती है, ज़रूर से डालिएगा। तो मैंने इसमें धनिया पत्ती तो डाल दी है। टेस्ट के अकॉर्डिंग इसमें नमक डाल देंगे हम। ये थोड़ा सा मैंने सादा नमक लिया है, सेंधा नमक है मेरा ये। थोड़ा सा इसमें डाल देंगे हम काला नमक, क्योंकि उड़द की दाल है थोड़ी हैवी रहती है, तो हींग हुआ, काला नमक, अदरक, ये सब आप ज़रूर से डालिएगा। मैंने इसमें हींग भी ऐड कर दी है वन फोर चम्मच। और फिर मैं इसमें डाल देती हूँ थोड़ी सी अजवाइन। अजवाइन भी मैं इसीलिए डाल रही हूँ क्योंकि ये उड़द की दाल है। आप चाहें तो डाल दीजिए, वरना स्किप कर दीजिए अगर आपको इसका टेस्ट अच्छा नहीं लगता है उड़द दाल की पकौड़ी में। तो आप इसमें खूब सारी हींग और अदरक डाल दीजिए। और सभी चीज़ों को बहुत ही बढ़िया से मैं मिक्स कर रही हूँ। एक बार पानी इसमें बिल्कुल भी नहीं डालेंगे, हम पानी इसमें बाद में ऐड कर लेंगे। तो बहुत अच्छे से आपको इसको मिक्स कर लेना है।
जितने अच्छे से आप इसको फेंटते हुए मिक्स करेंगे, आपके पकोड़े उतने ही सॉफ्ट बनेंगे और ऊपर से कुरकुरे बनेंगे, बहुत अच्छे बन के तैयार होंगे। तो मैंने अच्छे से इसको मिक्स कर लिया है। अब देखिए मैं इसमें डाल देती हूँ, बहुत ही अच्छे से ये हमारे क्रिस्पी बने। इसके लिए पहले तो मैंने इसमें हरी मिर्च डाल दी है, हरी मिर्च डालना हम भूल गए थे पहले, तो थोड़ी सी मैं इसमें हरी मिर्च डाल देती हूँ कटिंग की हुई। आप अपने हिसाब से सेट कर लीजिएगा कितना स्पाइसी रखना है। लाल मिर्च हमने नहीं डाली है क्योंकि हमने सूखी लाल मिर्च पीस के पहले ही मसाले में तैयार कर ली थी, तो लाल मिर्च का पाउडर मैं इसमें नहीं डाल रही हूँ। अब देखिए अगर आपको इसको इसी तरह से रखना है तो आप इस तरह से इसके वड़े बना के तैयार कर सकते हैं। पानी मैंने इसमें ज़्यादा ऐड नहीं किया, तो आप इस तरह का शेप देते हुए वड़े बना सकते हैं अगर आपको इस तरह की शेप इसमें देनी है तो, वरना आप इसमें थोड़ा-थोड़ा पानी डाल लीजिए और पानी डाल के थोड़ा सा इसका बैटर को हल्का सा पतला कर सकते हैं। और पानी डालते हुए बहुत ही अच्छे से इसको फेंट लीजिएगा। फिर देखिए मैंने इसमें डाल दिया है वन फोर चम्मच बेकिंग पाउडर। बेकिंग सोडा नहीं लिया है मैंने, ये बेकिंग पाउडर लिया है और इसको भी डाल के बहुत ही अच्छे से फेंट लेते हैं। इससे बहुत अच्छे फ्लफी बनेंगे आपके पकोड़े और ऊपर से बहुत ही ज़्यादा क्रिस्पी बनेंगे। और बेकिंग पाउडर डालने से ऑयल भी बहुत ज़्यादा एब्जॉर्ब नहीं करते हैं। तो बस थोड़ा सा पानी मैं और डाल देती हूँ इसके अंदर और अच्छे से मैंने फेंट कर तैयार कर लिया है। अब मैं आपको देती हूँ एक टिप। अगर आप इस तरह से पानी डालने लगे और पानी आपसे गलती से थोड़ा सा ज़्यादा हो जाए इसके अंदर, तो आप क्या कीजिए, इसमें गेहूं का आटा मिला दीजिए थोड़ा सा, बिल्कुल भी पता नहीं चलेगा किसी को भी और आपके पकोड़े बहुत ही बढ़िया बन के तैयार हो जाएंगे। तो बस मैंने अब आपको बता दिया, आप ऑयल पहले पानी में हाथों को डिप कीजिए और फिर इस तरह से आप उसके अंदर पकौड़ों को छोड़ दीजिए। हमने पहले ऑयल चेक कर लिया है, हमारा ऑयल अच्छे से गर्म हो चुका है। बहुत ज़्यादा हाई फ्लेम पे भी गर्म नहीं होना चाहिए, वरना जाल डालते ही आपके पकौड़े जो हैं वो एकदम से जल जाएंगे और अंदर से वो कच्चे रह जाएंगे। और इस समय आप गैस की फ्लेम को स्लो कर दीजिएगा जब आप पकौड़े इसमें डालने लगें। पहले आप ऑयल को अच्छे से गर्म कर लीजिएगा मीडियम हीट, और मीडियम हॉट ऑयल के अंदर आप इसको इस तरह से पकौड़ों को डाल दीजिए। पानी में हाथों को डिप कीजिए और फिर आप बैटर उठाइए और ऑयल में छोड़ दीजिए। उससे आपकी जो उड़द की दाल है वो हाथों के बिल्कुल भी चिपकेगी नहीं। और इस तरह से स्पून की सहायता से आप पहले इसको हिला लीजिए अच्छे से और चारों तरफ चलाते हुए अच्छे से सेक कर तैयार कर लीजिए इनको मीडियम गैस पर, ताकि अच्छे से क्रिस्पी फ्राई हो सके और अंदर से भी अच्छे से ये फ्राई हो जाए। तो बस इस तरह से इनको हम फ्राई कर लेंगे सभी को। तो देखिए हमारे ये तो बहुत ही अच्छे से फ्राई हो चुके हैं, तो इन्हें तो हम निकाल लेते हैं।
और इसी तरह से बाकी के पकोड़े भी मैं तलकर तैयार कर लूँगी। गैस की फ्लेम को स्लो रखिएगा जब आप पकोड़े डालने लगें और फिर बाद में आप मीडियम गैस के ऊपर अच्छे से इनको फ्राई करके तैयार कर लीजिए। अगर आपने हाई फ्लेम पे डाले तो एकदम से तल, ये तल जाएंगे, अपना कलर चेंज कर लेंगे और उससे क्या होगा ना, अंदर से ये कच्चे रह जाते हैं बिल्कुल और खाने में बिल्कुल भी टेस्टी नहीं लगेंगे। और देखिए मैं आपको सुना देती हूँ कितने क्रिस्पी बने हैं हमारे ये पकोड़े। ऊपर से बहुत ज़्यादा क्रिस्पी बने हैं और अंदर से बहुत ज़्यादा सॉफ्ट। ये देखिए। तो बस सभी को मैंने इस तरह से बनाकर तैयार कर लिया है। आप भी इनको बनाकर एंजॉय कीजिए। आप इनको चटनी, सॉस या चाय किसी भी चीज़ के साथ में सर्व कर सकते हैं, बहुत टेस्टी लगेंगे। आप इनके ऊपर दही डाल के ऊपर से चटनी डाल के भी सर्व कर सकते हैं। जय श्री श्याम, राधे राधे।